नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत हैं आपके अपने इस यूटूब चैनल पर मैं हूँ मौन सुथार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पिर हम टेली प्राइम सोप्टवेर में सेल्समेन वाइज या फिर एजेंट वाइज सेल के उ उनको सेल्री नीं देती बलकि उनको कुछ प्रोडेक्ट है ठेसे सेल करवाजा जाता है जितना प्रोडेक्ट उन्हें सेल किया है उसके बैसी पो नक Standard प्रसेंटेज एजो फिक्स होता है और उनकी कमिस्न की sale voucher के हम entry कर लेते हैं और उसके बाद में sale voucher को देखके सारा data analysis करके हम Excel में कुछ working करते हैं और Excel में हम salesman wise या फिर agent wise हम सारा sheet चार्ड sheet त्यार कर लेते हैं कितना sale की value किया क्या उसका commission का percentage है और कितनी commission की amount बन गी यानि कि हमें tele software के साथ-साथ Excel में भी working करने पड़ती है तेकिन हम चाहते हैं जो हम Microsoft Excel में जो working करती है करनी हमें पड़ती है commission की amount निकालने के लिए वो excel में ना करना पड़े उसकी जो report है हमें tele prime software में ही मिल जाए sales commission की detail या salesman wise commission का जो report है वो हमें यहाँ पर मिल जाए कितना commission उसका बना हुआ है कुछ इस तरीके से report हम tele software में देख सकते हैं तो दोस्तों यह हम tele software में किस तरीके से देख सकते हैं कौन सा tutorial file हमें use करना होगा किस तरीके से मिसको download कर सकते हैं सारी बातें इस वीडियो में हम practical तरीके से आपको बताने वाले हैं आप इस वीडियो को एंट तक जरूर देखना और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप से चोटी सी request है चैनल पर अगर आप पहली बार रहे हो तो इस कि इस वीडियो में जो हमने tutorial file का यूज किया है salesman wise commission report को देखने के लिए वो बिल्कुल फरी है वैसे आपको काफी सारे और tutorial file available हो जाएंगे लेकिन उसके लिए आपको उनके पैसे देने पड़ते हैं उसमें आपको थोड़ी सी facility और ज्यादा मिल जाती है लेकिन आज जिस tutorial file के हम बारे में हम बात करने वाले हैं वो बिल्कुल फरी है और काफी हद तक आपका काम है जो असान कर देगा तो सबसे पहले हम देख लेते हैं उस tutorial file का नाम तो tutorial file का नाम हम help पे जाएंगे tutorial and addons पर क्लिक करेंगे तो जो tutorial की जो file आपको जो search करने है टेली शोप पे जाके हुआ है salesman wise commission on sale prime 1.1 के लिए तो इस नाम से आपको टेली शोप पे जाके इसको search कर लेना है और इस tutorial file को आपको अपने टेली प्राइम software में install कर लेना है तो दोस्तो टेली प्राइम software हम tutorial को कहां से download कर सकते हैं किस त इस नारी बातों के लिए मैंने एक special video बनाया हुआ है आप हमारी इस टेली प्राइम software के playlist में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको ये tutorial file है जो install कर लेनी है अपने टेली प्राइम software में उसके बाद में सबसे पहले हमें एक group create करना पड़ेगा जो कि मैंने already किया हुए लेकिन आपको मैं अल्टर में दिखा देता हूँ अल्टर पे और group में तो सबसे पहले आपको ये एक group create कर लेना है agents के नाम से और उसका जो nature of group select करना है वो करना है assets और उसके बाद में सारे features आपको know रखने है तो इस तरीके से आपको agents का एक group create कर देना है देन उसके बाद में आपको एक जो आपका salesman है चाहिए आप उसको agent का नाम देख सकते हो उसका एक laser हमें create करना पड़ेगा तो वो laser भी मैंने create किया हुए उसके लिए हम एल्टर पे चलते हैं आपको create करना पड़ेगा मैं laser पर जाओंगा और laser पर मैंने for example एक ABC salesman के नाम से laser create कर लिया और इसका जो under groups जो हमने group create किया था वो agents का किया था agents के नाम के आपको यहां पर group है जो select कर लेना है इंटरपेस करते हुएंगे और उसके बाद में आपको option यहां पर दिखाई देगा salesman commission in percentage जैनकि आपको इस salesman को कितने परसेंट का commission देना है जिसा कि मैंने 3% यहां पर select किया हुए आप अलगला commission salesman का 3,6,3,4,5,6 जितना भी commission है आपकी company के coding आप वहां पर इसको set कर सकते हो जिससे मैंने 3% किया हुए है इंटर प्रेस करेंगे अब उसके बाद में आपको क्या करना होगा simple जैसा कि हम sale voucher की entry पास करते है उस तरीके से sale voucher की entry करनी होगी sale पर हम जाएंगे F8 हम प्रेस करेंगे और उसके बाद में जो हमारा voucher नंबर है उसके बाद जो हमारी date है उसके बाद जो हम date को हम select करेंगे और उसके बाद में जैसे हम sale voucher पर जाएंगे सबसे पहले आप से name of agent का नाम पुचेगा भी ये जो sale हो रही है ये sale हमारी कौन से agent के through हो रही है तो जैसा कि हमने ABC salesman का हमने एक laser create किया हुआ है तो list of salesman में हम ABC salesman को select कर लेंगे और उसके बाद में party account name किसको हमने sale किया है तो उस customer का नाम है यहां पर हम डाल देंगे और उसके बाद में simple उसी तरीके से हमारी जो stock item जैसा कि routine में हम sale करते हैं और उस तरीके से cgst tax और sgst tax इंटरप्रेस करते हैं इस voucher को एक पर हम करेंगे accept तो यानि कि इस voucher को हमने कर दिया sale अब हम इस तरीके से अलग लग salesman wise agent wise हम sale करते रहेंगे लेकिन अब हमें report देखनी है हमने ABC का जो हमारा salesman है उसने कितना sale हमारी company का अभी तक करवा दिया इसकी report को देखने के लिए हम जाएंगे display more reports पर हम जाएंगे और उसके बाद जाएंगे statement of accounts पर और उसके बाद आपको यहां पर statement of accounts की window पर आपको देखने को मिलेगा salesman wise commission इस पर हम click करेंगे और यहां पर आपके जितने भी आपने agents के रूप में जो salesman है या agents आपने create कियोंगे सारी list आपको यहां पर show करतेगा अब यह example के लिए हमने एक ही salesman है जो select किया हुए और उसके बाद में आपका सारा record यहां पर आ जाएगा जिसके ओपर heading में salesman wise sales and commission calculation for ABC salesman और इस तरीके से जो जो हमने sale करवाई है 15 February को इस तरीके से हमारा customer ने किसको sale करवाया है और उसके बाद में कितनी quantity हमने sale करवा दी और उसके बाद में total taxable value कितनी है और invoice की value कितनी है और कितना उसका commission है जो बन चुक है अब आपको commission दो basis पे calculate करना है यानिकि या तो आप अपने salesman को यह बोच सकते हो भी आप हम आपको उतना ही commission देंगे जितनी हमारी goods की value है उस पर आपको commission देंगे ने कि इस total amount पे तो यह आपर depend करता है भी आप with GST commission देना चाहते हो या फिर केवल जो goods की value है उसी के हुपर आपको commission calculate करना है यानिकि या तो एक लाग पचास जार के उपर आप 3% दोगे या फिर अगर आप total net पे दोगे तो एक लाग सततर हजार पे आपको देना पड़ेगा तो उसके लिए आपको यहाँ पर दो option दिखाए देंगे एक तो आपको option दिखाए देगा own inventory जैसे ही पे बन गया यह मैंना आपका इस inventory की amount के उपर अगर आपने बात भी टोटल amount पे देंगे यानिकि GST include सब कुछ खर्चे को सब कुछ include होने के बाद जो invoice की amount है उसके उपर आगर आपको commission देना चाते हो तो यह option आजेगा own invoice value जैसे हम own invoice value पर click करेंगे तो अब यह जो amount बनी ह 5310 रुपे यह आपके 1,77,000 की amount के उपर commission है जो calculate हो गया तो दोस्तो इस तरीके से हमारा एक बार काम चल सकता है क्योंकि यह काम हमें Excel में करना पड़ता है तब यह Excel से कापी हता कमारा चुटकारा मिल जाएगा टेली प्राइम software में अगर हम इस TDIL file का use करते हैं तो तो दोस हो जाएगी अगर हम इसका ABC का laser देखें ABC salesman का तो आप देखेंगे यहां पर किसी टाप की कोई transaction भी तक पास नहीं हुए वो report हमारी केवल sales की जो हमारा commission बना है उसकी report को देखने के लिए ही है तो दोस्तों अगर आप चाहते हो भी यह जितना commission बनना है उतना commission उस salesman के account मे automatic ही credit हो जाना चाहिए तो इसके लिए आपको जो TDL अगर आप यूज करोगे तो वो उस TDL के आपको पैसे देने पड़ेंगी जनकी वो chargeable है इसके अंदर हम केवल देख सकते हैं भी हमारा जो salesman या फिर agent है उसका commission है जो कितना बना है तो salesman commission wise हम देख सकते हैं इसके अंद ABC salesman और इसका total commission कितना बना है अगर हम इसको detail के साथ देखेंगे तो detail में हमारे को ये भी पता चलेगा इस salesman आज तक कितने क्या कौन-कौन से product हमारे sale करवाई है और कितनी quantity में sale करवाई है और उनकी value कितनी है जितनी उनकी value बनी है वो 4693 रुपे और 20 पैसे total इसका commission बन च चाहेंगे तो इसकी entry हमें manual entry पास करनी पड़ेगी भी हम जो हमारा ABC salesman है उसको हम करेंगे credit और commission के account को हम करेंगे debit और जैसे commission 15,000 से cross करेगा देन उसके बाद हम उसके पर 5% TDS भी deduct करेंगे तो इस तरीके से हमारा free के अंदर ये TDL है काफी हद तक हमारा काम है जो असान कर देगा तो दोस्तों वीडियो कर आपको पसंद आई हो अगर ये TDL फाइल भी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लेज वीडियो को लाइक करना दोस्तों के साथ ज्यादा शेयर भी करना और वीडियो कैसे लगी ये आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना तो मिलते हैं next व